कभी कभी घर में मीठा खाने का मन होता है और घर में कोई सामान नहीं रहता है, लेकिन ब्रेड सबके पास रहता है, दूध और ब्रेड। इन दो चीज़ों से मैं ऐसी मिठाई बनाऊंगी जो आपको बहुत पसंद आएगा, एकदम सॉफ्ट बनेगा और आपका जो मीठा खाने का क्रेविंग है वो भी ख़त्म हो जाएगा। एकदम आसान तरीके से बनाएंगे। चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को। bread ki mithai बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। नाप आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, कम ज़्यादा कर सकते हैं। बना के आपको दिखा रही हूँ। तो आप चाहें ना तो इसका जो एजेज होता है किनारा, उसको निकाल भी सकते हैं, नहीं तो उसको इसमें रहने भी दे सकते हैं। यहाँ पर इसको साइड से निकाल देती हूँ, इससे हमारा जो ब्रेड है, जो ब्रेड का मिठाई है, और भी ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। तो मैंने यहाँ पर इसको चारों साइड से इस तरीके से निकाल दिया है। इसके बाद क्या करेंगे, हम इसको टुकड़े में पीसेस में काट लेंगे। तो आप चाहे इसको ऐसे लंबे में काट सकते हैं या इसको स्क्वायर में भी काट सकते हैं, छोटे छोटे पीसेस भी कर सकते हैं इसका। मैंने ऐसे ही तीन कट लगा दिया है एक स्लाइसेस को, तो ये इतना बड़ा बड़ा पीस बन गया है। ये देखिए इतना बड़ा बड़ा पीस बना है। अब चलिए इसका मिठाई बनाते हैं। पैन गरम करेंगे और उसमें एक एक पीस को उठाकर इस तरीके से डालेंगे। तो आपका पैन में जितना पीस आता है ना उतना ही डालना है, एक पीस के ऊपर दूसरा पीस को नहीं रखना है। पैन में जितना आराम से आ जाए उतना डालें। इसके बाद यहाँ पर घी डालेंगे। इसमें बटर नहीं डालना है, आपको घी डालना है। घी को इस तरीके से चारों साइड से डालेंगे। यहाँ पर ब्रेड को हमें घी के साथ हल्का सा सेक लेना है, क्रिस्पी कर लेना है। इस रेसिपी में अभी आपको इतना तक ही करना है, बाकी जो बनाएंगे वो आगे दिखाएंगे। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर मैं बीच में भी थोड़ा सा घी डाल देती हूँ, जिससे बीच वाला ब्रेड में भी घी चला जाएगा। और इसको पलट के दोनों साइड से क्रिस्पी करके सेक लेंगे। कलर यहाँ पर देख सकते हैं, इसका कलर ऐसा गोल्डन दिखने लगेगा। एक पीस को आप पलट कर देख लें, अंदर में कलर चेंज हो गया है। उसके बाद फिर से पलट लें। अगर कलर चेंज नहीं हुआ है तो उसको थोड़ा सा पकने दें, उसके बाद उसको पलटें। तो यहाँ पर मैंने सभी को पलट दिया है। अब दूसरे साइड से भी आधे चम्मच घी के साथ ऐसे डाल देंगे। घी का स्वाद इसमें बहुत बढ़िया आता है, इसीलिए मैं दो बार घी डाल रही हूँ। घी कम खाते हैं या घी पसंद नहीं करते हैं तो नहीं डालें। तो यहाँ पर मैंने सभी पीसेस में अच्छे से घी लगा दिए हैं और इसको क्रिस्पी करके सेक लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसमें दूध डालेंगे। तो दूध डालने का यहाँ पर जो तरीका है वो देखिए, दूध को थोड़ा थोड़ा करके डालना है। पहले इसे आधा कप डालें, फिर वो जब सूख जाए उसके बाद फिर से डालें। और यहाँ पर आप ये भी कोशिश करें कि जो ब्रेड के पीसेस हैं सभी के ऊपर दूध जाना चाहिए, इसी से वो सॉफ्ट बनेगा। आप सिर्फ किनारे में दूध डाल देंगे तो जो किनारा वाला साइड है वो सॉफ्ट हो जाएगा और बीच वाला ब्रेड हार्ड ही रहेगा। इसीलिए सभी ब्रेड के ऊपर दूध को डालें इस तरीके से।
मैंने यहाँ पर दो से तीन बार में दूध डाला है। दूध डालते जाएँ, दूध जैसे ही सूख जाता है तो उसका जो मावा है वो ब्रेड में लग जाता है। उसके बाद फिर से दूध डालें। मीठा के लिए यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर से इसी टाइम में चीनी डाल दें। तो मैंने यहाँ पर हाथ में चीनी लेकर के ऐसे सभी ब्रेड के जो पीसेस है उसके ऊपर से डालें। इसी तरीके से चीनी को डालें, नहीं तो आप चीनी को दूध में पहले से मिला लें उसके बाद डालें। इस तरीके से डालें। ज़्यादा चीनी इसमें नहीं डालना है क्योंकि दूध का भी मिठास होता है। आधे चम्मच चीनी में हो जाता है। तो ऐसे चीनी लेकर इसके ऊपर अच्छे से स्प्रिंकल कर दे सभी पीसेस के ऊपर। उसके बाद दूध को अच्छे से सूखने दे साइड से। ये आपका ब्रेड का mithai बन के तैयार हो गया। इसमें आपको ज़्यादा मेहनत कुछ भी नहीं करना है। ब्रेड को अच्छे से सेकना है, वो ध्यान रखना है। और उसके बाद दूध को दो से तीन बार में डालना है। बस इतना ही मेहनत करना है। आपका जो ब्रेड का mithai है वो बन के तैयार हो जाता है। बहुत ही सॉफ्ट बनता है और ये कितना सॉफ्ट बनता है ना, अभी मैं एक पीस का आपको काट के दिखाती हूँ। अगर आपको कभी घर में ऐसे मीठा खाने का मन हो और कोई भी चीज़ नहीं हो दूसरा, तो आप सिर्फ ब्रेड और दूध से ये mithai बना सकते हैं। ये देखिए, जब आप इसको काटेंगे ना, बहुत ही सॉफ्ट बनता है, मुंह में जाकर एकदम से घुल जाता है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कम मेहनत में बनने वाली बहुत ही स्पेशल mithai. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और हमें एक कमेंट ज़रूर करें कि आपकी mithai कैसी बनी थी।